So hello my dear students, my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइज आज सेकंड पार्ट है हमारा Discovering Tut The Saga Continues का, जहां हम line to line and word to word explanation देखने वाले हैं, पूरा भावार्थ समझ के हम लोग देख रहे हैं। लास्ट लेक्चर में भी हम लोगों ने यही प्रयास किया कि पूरी बात समझ में आए, क्योंकि जिस तरीके से इस चैप्टर को लिखा गया है, जिस तरह की वोकेबलरी इस्तेमाल की गई है, थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर लगता है इस चैप्टर को समझना, लेकिन अगर पूरे कॉन्टेक्स्ट में अगर बात को समझते हैं तो बात समझना उतना मुश्किल नहीं होता। तो आइए आज शुरुआत करते हैं कि किस तरीके से कार्टर साहब ने जो किया उसके बारे में बात करते हुए, और किंग टट जो है उनकी हिस्ट्री को टच करते हुए चलेंगे कि उनका इतिहास या उनके परिवार का इतिहास क्या रहा, एम एन टॉप साहब जो है 3 एंड 4, उन्होंने क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था उस हिस्ट्री में। चलिए तो देखते हैं। इन 1968, तो 1968 के अंदर more than 40 years after Carter's discovery, Carter ने जो चीज़ खोज के निकाली थी उसके लगभग 40 साल से भी ज़्यादा समय के बाद an anatomy professor, anatomy professor वो व्यक्ति होता है जो शरीर विज्ञान में बहुत अच्छी जानकारी रखता है। तो शरीर या शारीरिक संरचना का जो विज्ञान है उसके जो प्रोफेसर थे, एक्सरेड, उन्होंने एक्सरे किया। अब एक्सरे तो सभी लोग जानते हैं क्या होता है एक्सरे करना, ठीक है। द मम्मी, उस शव का, and revealed a startling fact, और एक चौंका देने वाला तथ्य सब लोगों के सामने रखा, एक चौंका देने वाला तथ्य बताया। बिनिथ द रेसिन, तो जो रेसिन था, चिपचिपा पदार्थ जिससे शरीर को संरक्षित किया गया था, उसके नीचे, उसके अंदर की तरफ, दैट केक्स हिज चेस्ट, जो कि चिपका हुआ था, केक की तरह एक परत की तरह चिपका हुआ था, जमा हुआ था उनके चेस्ट पे, his breast bone and front ribs are missing. तो उनकी ब्रेस्ट बोन यानी कि हमारी छाती पे जो बोन्स होती हैं, ठीक है, इसको तो कॉलर बोन कहते हैं, इसके नीचे जो, अ, हमारी चेस्ट में जो भी बोन्स होती हैं वो, और साथ ही साथ उनकी आगे की रिब्स, रिब्स का मतलब होता है कि हमारी पसलियां जो होती है ना, इन पसलियों को रिब्स कहा जाता है। तो ये रिब्स और आगे की बोन जो है ये गायब थी, मिसिंग थी, यानी कि उस शव में शुरू से ही नहीं थी। Today diagnostic imaging can be done with computed tomography. तो आज के समय में अगर हम डायग्नोस्टिक करने का प्रयास करें, यानी रोग का पता लगाने की कोशिश करें, किसी भी व्यक्ति में किस तरह की समस्या हो रही है शरीर में, उसके रोग का पता लगाने का प्रयास करते हैं, डायग्नोस्टिक करने का प्रयास करते हैं, इमेजिंग कैन बी डन, तो उसके चित्र प्राप्त किए जा सकते हैं विद कंप्यूटेड टोमोग्राफी, यानी एक्सरे या अल्ट्रासाउंड के द्वारा मानव शरीर के चित्र, मानव शरीर जो है उसके अंदर के चित्र लेने का जो काम होता है वो कंप्यूटर के द्वारा किया जा सकता है, और सिटी या फिर सिटी स्कैन के द्वारा किया जा सकता है, बाय विच, जिससे hundreds of X-rays in cross sections, यानी कि हजारों की, सैकड़ों की तादाद में एक्सरे निकाले जा सकते हैं क्रॉस सेक्शन में। इधर से कैसा दिख रहा है, इधर से, इधर से, इधर से, इधर से, इधर से, चारों तरफ से कैसा दिख रहा है, चारों तरफ से एक बार में उसको देखा जा सकता है। आर पुट टुगेदर, उन्हें साथ रखा जा सकता है, लाइक स्लाइस ऑफ ब्रेड, बिल्कुल ब्रेड की जो स्लाइस होती है ना, पतली पतली स्लाइस होती है ब्रेड की, उनको साथ में ऐसे जमा करके टू क्रिएट, ताकि निर्माण किया जा सके थ्री डायमेंशनल, जिसको हम कहते हैं थ्री डी, बोलचाल की भाषा में क्या कहते हैं थ्री डी, यानी कि थ्री डायमेंशनल त्रिआयामी वर्चुअल बॉडी। वर्चुअल बॉडी का मतलब होता है शारीरिक बॉडी तो बनेगी नहीं उससे, शारीरिक बॉडी तो ऑलरेडी पड़ी है। वर्चुअल यानी कि कल्पनाशील एक शरीर बनाया जा सकता है कि हाँ इसके सारे चित्रों को मिला करके देखें तो ये जिंदा रहा होगा तो कुछ कुछ ऐसा दिखता होगा। तो उस तरह का थ्री डी आयाम, या जैसे ये जो है एक पिक्चर है, ये एक थ्री डी इमेज है, ठीक है, तो थ्री डी इमेज जो है उससे बनाई जा सकती है। What more would a CT scan reveal of Tut than the X-ray? तो एक्सरे से ज्यादा बड़ी क्या चीज थी जो एक सिटी स्कैन रिवील कर सकता था, दर्शा सकता था। And could it answer two of the biggest questions still lingering about him? और अभी भी जो बीच में झूलते हुए लटकते हुए जो दो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न थे, क्या ये एक्सरे या क्या ये सिटी स्कैन जो है इन दो महत्वपूर्ण प्रश्नों का जवाब दे सकता था कि नहीं दे सकता था? हाउ डिड ही डाई, उनकी मृत्यु कैसे हुई, किस प्रकार हुई? And how old was he at the time of his death, और उनकी मृत्यु के समय में वो कितने साल के थे या उनकी क्या आयु थी जिस समय उनकी मृत्यु हुई। तो क्या हमें इन दो सवालों का जवाब मिल सकता है? मौत कैसे हुई और मौत के समय आयु क्या थी, उम्र क्या थी उनकी। किंग टट्स डिमाइस, डिमाइस का मतलब होता है मृत्यु, आप चाहो तो डेथ बोल सकते हो, ठीक है। किंग टट की जो मृत्यु थी वॉज अ बिग इवेंट, ये एक बहुत ही बड़ी घटना थी, इवन बाय रॉयल स्टैंडर्ड्स। अगर हम शाही स्टैंडर्ड के हिसाब से बात करें, यानी शाही तौर तरीके या शाही जो, अ, जीवन जीने की शैली है, तरीका जो है, अगर उस आधार पे भी बात करें तो he was the last of his family's line, यानी अपने परिवार की पंक्ति में अनुवांशिक तौर पर अगर हम देखें तो ये सबसे अंतिम व्यक्ति थे। And his funeral was the death rattle of a dynasty, और उनका जो फ्यूनरल था, उनका जो अंतिम संस्कार था, उनको जिस तरीके से दफनाया गया था, वो डेथ रेटल था एक डायनेस्टी का, यानी कि सबसे मृत्यु में सबसे अंत होने में यह है कि केवल एक राजा की मृत्यु नहीं हुई बल्कि उनके राजवंश का ही नाश हो गया, उसके बाद उनके वंश का और कोई बाकी नहीं रहा जो राजा बन सके।
But the particulars of his passing away, लेकिन अगर निश्चित तौर पर बात की जाए या कुछ निश्चित वस्तुओं पर, विषयों पर बात की जाए, पासिंग अवे का मतलब भी होता है डेथ, मृत्यु। अगर उनकी मृत्यु के जो पर्टिकुलर विषय है उन पर बात की जाए एंड इट्स आफ्टरमैथ, और उसके बाद की घटनाएं अगर देखी जाए, आर अनक्लियर, यानी कि वो पूरी भी तरीके बिल्कुल भी स्पष्ट नहीं है, यानी कि ना तो उनकी मृत्यु के बारे में कुछ भी स्पष्ट है और ना ही उनकी मृत्यु के बाद डायनेस्टी का क्या हुआ, क्या इतिहास रहा, कुछ भी स्पष्ट नहीं है, सारी चीजें अभी तक अस्पष्ट है। एमेनेटॉप 3, यहां से इतिहास शुरू होता है किंग टट के पूर्वजों का। तो एमेनेटॉप 3 जो है, जो टट के पिता या दादाजी रहे होंगे, वॉज अ पावरफुल फेरो, वो एक बहुत ही शक्तिशाली राजा थे, who ruled for almost 4 decades, जिन्होंने राज किया लगभग 40 वर्षों तक, 4 डेकेड्स तक उन्होंने राज किया। At the height of the eighteenth dynasty's golden age, और उन्होंने इतने लंबे समय तक राज किया कि 18वीं वंशावली उनकी आ गई थी, यानी उनके वंश में 18 लोग राजा बने थे। गोल्डन एज तक, यानी कि स्वर्णिम समय तक या स्वर्णिम युग तक उन्होंने राज किया। हिज सन, और उनके पुत्र जो थे एमेनेटॉप फोर, एमेनेटॉप फोर जो थे उनके पुत्र, सक्सीडेड हिम, वो उनके स्थान पर फिर राजा बने। सक्सीडेड का मतलब सक्सेशन में, यानी कि उनको एक तरीके से अपने पिताजी के द्वारा जो उनको राज है वो उन्हें आनुवांशिक तौर पर अपने पिता से प्राप्त हुआ, यानी वो सक्सेसर बन गए उनके। And initiated one of the string strangest periods, और उन्होंने शुरुआत की, उन्होंने प्रारंभ किया एक दुनिया के सबसे विचित्र समय का, यानी ऐसा विचित्र समय वो लेकर के आए जो एमेनेटॉप 4 थे in the history of ancient Egypt, यानी प्राचीन इजिप्ट में इतना विचित्र, इतना अजीब समय पहले कभी नहीं आया था जितना विचित्र समय एमेनेटॉप 3 लेकर के आए थे। तो उन्होंने ऐसा क्या किया देखते हैं। New pharaoh promoted the worship of the Aten, तो नए जो राजा थे उन्होंने प्रोत्साहित करना या उसका प्रचार प्रसार करना शुरू कर दिया कि हमें पूजा करनी है, वर्शिप करनी है एथन की। द सन डिस्क, यानी कि सूर्य के चारों तरफ जो परिधि होती है उसकी। चेंज्ड हिज नेम, और उन्होंने अपना नाम बदल दिया और उन्होंने एमेनेटॉप 3 की जगह एखेटन अपना नाम रख दिया, जिसका मतलब होता है सर्वेंट ऑफ द एथन, यानी एथन का सेवक। And move the religious capital from old city of Thebes to the new city of Akhenaten, और जो उनकी धार्मिक राजधानी थी, पहले एक नगरी होती थी जो धार्मिक, जहां पर सारे धार्मिक कार्य होते थे, वह उस राज्य की धार्मिक राजधानी कहलाती थी। तो पहले राजधानी कौन सी थी? तो पहले थी पुरानी राजधानी जो थी वो थी the old city of Thebes, और उससे उन्होंने बदल करके नई राजधानी को कौन सी राजधानी बनाया? The new city of Akhenaten. तो एकेटन का नया शहर जो है वो नई राजधानी बन गया था, नोन एज अ अमारना, और इसे अमारना के नाम से जाना जाता था, जो नया राजधानी थी, नया शहर था। He further shocked the country, बाद में उन्होंने चौंका दिया, भौचक्का छोड़ दिया, डरा दिया पूरे के पूरे देश को बाय अटैकिंग एमन। उन्होंने एमन जो देवता है उन पर अटैक करना शुरू कर दिया, उन पर प्रहार करना शुरू कर दिया। अ मेजर गॉड, जो कि एक प्रमुख देवता है, smashing his images and closing his temples, उनकी मूर्तियों को तोड़ करके और उनके मंदिरों को बंद करना उन्होंने शुरू कर दिया। It must have been a horrific time say Ray Johnson. तो रे जॉनसन जो व्यक्ति हैं वो वास्तविकता में कौन है? वो डायरेक्टर है द यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के जो रिसर्च सेंटर है, जो कि लक्सर शहर में स्थित है, the site of ancient Thebes. और ये लक्सर शहर कहाँ है? तो प्राचीन समय का जो थेबीज था ना, जिसे हम ओल्ड कैपिटल या ओल्ड रिलीजियस कैपिटल कह रहे थे, उसी जगह पर बसा हुआ है। ठीक है, तो इस बात को ध्यान से समझ लेते हैं। पुराने, पुरानी जो धार्मिक राजधानी थी उसका नाम था the old city of Thebes. वहां से वो नई राजधानी में ले गया। तो अब ये जो पुरानी राजधानी है इस जगह पर लक्सर नाम की जगह है। अब उस लक्सर नाम की जगह पर एक रिसर्च सेंटर है जो यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो का है, उसके डायरेक्टर हैं रे जॉनसन। जब वो इतिहास पढ़ रहे हैं तो पढ़ते हुए वो रिमार्क कर रहे हैं, टिप्पणी दे रहे हैं। क्या टिप्पणी दे रहे हैं? ये बहुत ही भयानक समय रहा होगा, यानी कि वो कल्पना करते हुए कहते हैं कि यार कितना भयानक टाइम रहा होगा। The family that had ruled for centuries, वह परिवार जिसने शासन किया कई शताब्दियों तक, was coming to an end, वो उस पूरे के पूरे वंशावली का, उस डायनेस्टी का, उस परिवार का अंत हो जाना। एंड देन, और उसके बाद Akhenaten went a little wacky. और एकेटन, कौन सा एकेटन की बात हो रही है? एमेनेटॉप फोर, जिसने अपना नाम बदल के एकेटन रख लिया था। तो ये एमेनेटॉप फोर की बात हो रही है जिसने सारा रायता फैलाया, इस देवता को नहीं मानना, इसको मानना है, इसके मंदिर तोड़ो, इसकी मूर्तियां तोड़ो। तो वो जो एकेटन है वो थोड़ा सा सनकी हो गया था, थोड़ा सा पागल हो गया था, जिस वजह से उसने ये सारी की सारी बर्बादी फैलाई। आफ्टर एकेटन्स डेथ, और जब एकेटन की डेथ हो गई, अ मिस्टीरियस रूलर, एक कोई अजीब सा रहस्यमयी कोई रूलर था, राजा था, जिसका नाम था शेमेंखरे अपीयर्ड ब्रीफली, वो कुछ समय के लिए वो दिखाई दिया राज करते हुए, एंड एग्जिस्टेड, और वो चला गया। विथ हार्डली अ ट्रेस, उसने अपना कहीं पर कोई चिन्ह या निशान भी नहीं छोड़ा, यानी कि उसने क्या किया क्या नहीं किया, कैसा था कैसा नहीं था, इसका कोई ट्रेस कोई चिन्ह नहीं मिलता। हाँ, ये आया था, राजा बना और फिर चला गया, इसने कोई विशेष कार्य कुछ भी नहीं किया। And then a very young Tutankhaten, और उसके बाद में एक बहुत ही जवान यंग जिनका नाम था टूटन खातिन, टुक द थ्रोन, वो थ्रोन पर सिंहासन पर बैठे। कौन है एक टूटन खातिन? तो ये है king Tut. As he is widely known, जैसा कि किंग टट के नाम से उन्हें बहुत बड़े पैमाने पर जाना जाता है टुडे आज। The boy king soon changed his name, और ये जो बॉय किंग थे, किंग टट जो थे, इन्होंने जल्द ही अपना नाम बदल लिया और टूटन खानम इन्होंने अपना नाम रखा। क्या रखा? तूतन खानम, तूतन खानम, तूतन खानम इन्होंने अपना नाम रखा, जिसका मतलब होता है लिविंग इमेज ऑफ अमन। अब ये अमन वही देवता है जिसका विरोध करते हुए या जिसका पूजा नहीं करनी है ये कहते हुए अखेनाटेन जो है उसने इन्हीं के मंदिर तोड़े थे, अमन के ही। And oversaw a restoration of the old ways, और उन्होंने फिर से इस डायरेक्शन में देखना शुरू किया किंग टट ने कि भैया जो पुराने तरीके थे किंग जो गॉड अमन के टाइम के, उन चीज़ों की पुनः स्थापना की जाए। He regained for he reigned for about nine years. Reign का मतलब होता है उन्होंने शासन किया। तो किंग टट जो है उन्होंने लगभग लगभग नौ साल तक शासन किया। एंड देन डाइड अनएक्सपेक्टेडली, और अनअनुमानित तरीके से, और अनअनुमानित तरीके से उनकी मृत्यु हो गई। तो अगर मैं मानूं कि 18 साल के या 19 साल के की डेथ हुई तो 9 साल या 10 साल के रहे होंगे जब राजा बने होंगे। और जो अमन है गॉड, वो अमन गॉड की वापस स्थापना करने का कार्य किया, सबको वापस जो गॉड अमन है उनकी पूजा में लगा दिया। और लगभग 9 साल राज करने के बाद, अगर मैं कहता हूँ 18 की डेथ हुई तो 9 में राजा बने होंगे, 10 में राजा बने तो 19 में डेथ हुई, इतना ही डिफरेंस आएगा, ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। तो उस समय में इनकी मृत्यु हो गई और कोई किसी को अनुमान नहीं था कि इनकी मृत्यु हो जाएगी, लेकिन हो गई। और जैसा कि हमने पढ़ा उसके बाद की हमें कोई ज़्यादा जानकारी मिलती नहीं है इतिहास में। रिगार्डलेस ऑफ हिज फेम, यानी कि अगर हम इनके फेम को भी नज़रअंदाज कर दें, उसको रिगार्ड ना दें, and the speculations about his faith, और जो नज़रिया स्पेकुलेट करते हैं ना हम लोग, जिस नज़रिए से हम इस चीज़ को देखते हैं, उनके भाग्य को, उनके नियति को देखते हैं, या उसके बारे में अगर हम बात करते हैं, Tut is one mummy among many in Egypt. तो किंग टट जो है, उनकी जो ममी है, उनका जो शव है, वो एक शव है जैसे बहुत सारे शव हैं इजिप्ट के अंदर। हाउ मैनी, कितने हैं, नो वन नोज, कोई नहीं जानता कि कितने शव संरक्षित करके रखे गए हैं। द इजिप्टियन ममी प्रोजेक्ट, और इजिप्ट का जो एक ममी प्रोजेक्ट चला था जिसका नाम था Egyptian mummy project, which began an inventory in late 2003, जिसने एक सूची जारी की थी या सूची बनाना शुरू किया था उन्होंने, हैज रिकॉर्डेड, उस सूची में रिकॉर्ड किया गया है ऑलमोस्ट 600, लगभग 600 so far and is still counting, कि 600 तक तो हम पहुंच चुके, कि 600 इस तरह के किंग टट जैसे 600 शरीर तो हमें मिल चुके हैं और अभी भी हम गिन रहे हैं, अभी भी हम आगे देख रहे हैं कि और कितने शरीर हमें मिलने वाले हैं। यानी 600 is not a final number, 600 plus कह सकते हो आपके, 600 से ज़्यादा ही है अभी तक 600 का पता है, ठीक है। द नेक्स्ट फ्रेज, और अगला जो फ्रेज था, चरण जो था, scanning the mummies with a portable CT machine, कि भाई जितनी भी ममीज मिली है उन सबको हमें स्कैन करना है, यानी अंदर से देखना है कि अंदर से ये कैसी बनी हुई है। एक पोर्टेबल, पोर्टेबल का मतलब जिसे एक जगह से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सकता है उसे पोर्टेबल कहा जाता है। जैसे हमारे पास होता है पोर्टेबल चार्जर, जिसको हम बोलते हैं पावर बैंक, तो क्या होता है पोर्टेबल चार्जर होता है कि आपको घर से तार खींच के कहीं नहीं ले जाना, उसको रखा, लगाया प्लग, अपना फोन चार्ज कर लिया, ठीक है। तो पोर्टेबल सिटी मशीन थी donated by the National Geographic Society, जिसे डोनेट करने वाले यानी कि जिसे दान में दिया गया। और किसने दान दिया था ये? तो दान दिया था नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी और साइमंस ने। अब ये साइमंस कौन व्यक्ति है? तो साइमंस वो व्यक्ति है जो शिट, जो सिटी स्कैन की जो मशीनें हैं उनका निर्माण करता है। तो इट्स मैन्युफैक्चरर, यानी कि दो लोगों ने मिलकर के, एक तो नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी थी और दूसरा साइमंस जो सिटी स्कैन की मशीनें बनाता है, इन दोनों ने मिल करके इस मशीन का दान दिया इजिप्ट में कि भैया ये पोर्टेबल है, आप जब चाहो ले जा सकते हो साइट पे, वहीं हैंड टू हैंड स्कैन कर लो, वहीं हैंड टू हैंड रख दो। या जैसे अगर वो लेटी हुई है तो वहीं पर उसके जहाँ लेटी हुई है मम्मी, जहाँ शव पड़ा है वहीं पर ऊपर मशीन सेटअप करो, स्कैन कर लो, ताकि आप उन्हें डिस्टर्ब ना करो, आप उन्हें परेशान ना करो। हालांकि परेशान करना नहीं करना मुझे ज़्यादा पता नहीं है, ठीक है। King Tut is one of the first mummies to be scanned. King Tut का पहला ऐसा शरीर था, शव था उन ममीज में से जिसे स्कैन किया गया था। इन डेथ, जीवन में, एज इन लाइफ, जैसा कि जीवन में होता है, जैसा मृत्यु में होता है। मूविंग रिगैली, शाही अंदाज में, अहेड ऑफ हिज कंट्रीमैन, यानी कि जितने भी उनके देश के लोग थे, जितने भी उनके साथी लोग थे, जैसे वो एक राजा के तौर पर किंग टट जो है सबसे आगे थे, वैसे ही जब सिटी स्कैन में जाकर के अपने आप को स्कैन करवाने की बारी आई तब भी राजा सबसे आगे थे, बिल्कुल शाही अंदाज में, बिल्कुल शाही तरीके से।
A CT machine scanned the mummy head to toe, और एक सिटी मशीन जो है उसने स्कैन किया उस मम्मी को, शव को, सर से लेकर पांव तक, कहते हैं ना ऊपर से लेकर नीचे तक पूरा, क्रिएटिंग, और उसने निर्माण किया 1700 डिजिटल एक्सरे इमेजेस का, छोटी छोटी इमेजेस बनाई 1700 इन क्रॉस सेक्शंस, इधर से उधर, इधर से उधर, ये क्रॉस सेक्शंस। टट्स हेड, टट का सर, स्कैंड इन 0.62 मिलीमीटर स्लाइसेस, यानी छोटी छोटी इतनी इतनी सी स्लाइसेस के अंदर उसको स्कैन किया गया to register his intricate structure, ताकि उनके सर का जो जटिल संरचना है उसे समझा जा सके। टेक्स ऑन एरी, और अजीब सी डरावनी सी details in the resulting image, अजीब सी और डरावनी सी ऐसे सर वाली, देखो नॉर्मली ऐसा सर अगर किसी का दिखे तो आपको अजीब या डरावना लगेगा कि नहीं लगेगा? नॉर्मली तो जो बच्चे हैं वो इसे देख करके ऐसा लगता है उनको कि कोई मार्स का रहने वाला है, कोई एलियन है। तो अजीब सी या डरावनी सी जो इमेज है वो अंत में निकल के सामने आई, जो बाकी से बहुत अलग थी, यानी कि विचित्र सा उनका शरीर या सर का शेप दिखाई दे रहा था। With Tut's entire body similarly recorded, और साथ ही साथ टट का जो पूरा संपूर्ण शरीर था उसे भी बिल्कुल इसी तरीके से रिकॉर्ड किया गया, पिक्चर्स ली गई, इमेजेस ली गई, उनसे जोड़ के देखा गया कैसा शरीर था। A team of specialist in radiology, यानी कि जो सिटी स्कैन मशीन या फिर एक्सरे चलाने के जो एक्सपर्ट होते हैं उन्हें हम कहते हैं कि भैया ये रेडियोलॉजी में बहुत ही बड़े स्पेशलिस्ट हैं, विशेषज्ञ हैं। फॉरेंसिक्स वालों ने मिलकर के और एनाटॉमी वालों ने मिलकर के begun to probe the secret, इस सीक्रेट का पता लगाने का काम शुरू कर दिया, दैट द विंग्ड गॉडेसेस, यानी कि जिनके विंग्स लगे हुए हैं, जिनके पर लगे हुए हैं, पर वाली जो देवियां हैं, परियां हैं, of a gilded burial shrine, जो कि उस चमचमाते हुए बरियल के, यानी कि जो कब्रिस्तान है उसके मंदिर में लगी हुई है, प्रोटेक्टेड फॉर सो लॉन्ग। इन परियों ने, इन गॉडेसेस ने इस शव की लंबे समय तक रक्षा की है, उसे प्रोटेक्ट किया है। The night of the scan, और जिस दिन उन्हें स्कैन किया गया वो रात जो थी, workman carried Tut from the tomb in his box, तो काम करने वाले जो लोग थे, जो मजदूर लोग वहां पे थे, वो उठा करके टट को लेकर के आए थे उनके टॉम से, उनके बॉक्स में, लाइक पेल बियरर्स, जैसे कि ताबूत उठाने वाले होते हैं ना, तो जो बॉक्स जिसकी बार बार हम बात कर रहे थे पिछले लेक्चर के अंदर कि वो सोने का बना हुआ था, बाद में एक लकड़ी के बना हुए बनाए हुए में लेटा दिया, उसे ताबूत कहते हैं ना। ताबूत उठाने वाले की तरह चल रहे थे। दे क्लाइम्ड अ रैंप, वो एक, क्योंकि 26 फीट नीचे था जो टॉम्ब है, जो मकबरा था वो तो 26 फीट नीचे था, वहाँ से एक रैंप बनाया गया ताकि उसको उठा करके बिल्कुल ऊपर लाया जा सके। And a flight of stair, और सीढ़ियाँ थी वहाँ पर, इनटू द स्विर्लिंग, चक्कर खाती हुई, गोल गोल घूमती हुई, तेज धूल आंधी में जो रेत उड़ रही है उसमें, आउटसाइड जो बाहर थी। आपको ध्यान हो तो जब अपन ने लास्ट लेक्चर में चैप्टर स्टार्ट किया था तो मैंने बताया था कि जब उसका शरीर बाहर निकाला जा रहा था तो तेज हवाएं चल रही थी, आंधी चल रही थी, जैसे कि काले बादल होते हैं तो फिर आ, तारे दिखाई नहीं देते, वैसे ही हम भी दिखाई नहीं दे रहे थे क्योंकि आसपास बहुत ज़्यादा धूल उड़ रही थी। उसी बारे में वापस कहा जा रहा है, उससे अलग कुछ भी नहीं है, टेंशन मत लेना। दो बार आंधी नहीं आई, एक ही बार आंधी आई है। यही आंधी शुरू में डिस्क्राइब हुई थी, यही आंधी अभी डिस्क्राइब हो रही है, तो टेंशन मत लेना, ठीक है, कि सर पता नहीं कब कौन सी आंधी आ जा रही है इस चैप्टर में, समझ में नहीं आ रहा, <laughs> वो सेम आंधी है। देन रोज अ हाइड्रोलिक, उसके बाद एक हाइड्रोलिक यानी कि जिसमें एक तरफ से दबाव बना करके दूसरी तरफ उठाया जाता है, ऐसे ही संचालित एक लिफ्ट थी इनटू द ट्रेलर, जो पास में जो बाहर गाड़ी खड़ी थी कब्र के बाहर की तरफ, उस ट्रेलर में उसे रखा गया। दैट हेल्ड द स्कैनर, और उसी ट्रेलर में स्कैनर रखा गया था, ठीक है। स्कैनर कौन सा? सिटी स्कैनर। तो कुल मिला के बात यह है कि ये लोग जो मजदूर लोग थे, जैसे ताबूत को उठा के लाते हैं वैसे ही उठा के ला रहे थे। कहीं पर रैंप बनाया गया, कहीं पे सीढ़ियाँ बनाई गई ताकि आसानी से बाहर आ सके। जब ये बाहर आए तो इन्होंने देखा कि बात बहुत ज़्यादा धूल आंधी चल रही है। उसके बाद वहीं पे एक ट्रक खड़ा है, या आप कह सकते हो कि एक गाड़ी खड़ी है जिसके अंदर सिटी स्कैन मशीन रखी गई है। अब ये उसको शव को उठा करके ला रहे हैं ताबूत के साथ, अब वहां लेके जाएंगे और इसे स्कैन करेंगे, ठीक है, बात समझ में आ गई। Twenty minutes later two man emerged, 20 minute के बाद दो लोग बाहर निकल के आए, स्प्रिंटेड, बहुत ही तेजी से दौड़ करके, for an office near by, पास के ही एक ऑफिस से, and return with a pair of white plastic fans, और वहां से दो प्लास्टिक के फैन लेकर के आए। The million dollar scanner had quit, और मिलियन डॉलर से बना हुआ ये जो स्कैनर था, कौन सा वाला था ये वाला? ये था पोर्टेबल स्कैनर। तो पोर्टेबल यानी जिसे एक जगह से दूसरे के ले जाया जा सके, तो इतना महंगा बना हुआ पोर्टेबल स्कैनर था, ये बंद हो गया था, ये खराब हो गया था। Because of sand in a cooler fan, क्योंकि कूलर फैन जो था, जो इस मशीन को ठंडा रखता है, उसमें बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी जमा हो गई थी। Curse of the pharaoh joked a guard nervously, डरे हुए घबराए हुए एक गार्ड ने मजाकिया अंदाज में कहा कि ये जो है ये राजा का श्राप है कि आप राजा को उसकी जगह से उठाकर लाए हो यहाँ स्कैन करने के लिए, और राजा का श्राप था कि जो भी मुझे डिस्टर्ब करेगा, परेशान करेगा मेरी सोती हुई जगह से, उस पर मौत का और दुर्भाग्य का कहर बरसेगा।
तो ये जो कहर बरस रहा है, ये धूल मिट्टी चल रही है सारी, और कुछ नहीं है, राजा का श्राप है। मजाक करने वाले अंदाज में कहा होगा, लेकिन ठीक है, ऐसी सिचुएशन में कोई मजाक भी करे ना तो वो मजाक जैसा महसूस नहीं होता भाई, पता नहीं क्यों है। आपको पहले ही कोई बता दे कि भैया जिस होटल में आप रहने जा रहे हो उस होटल में रात को भूत नाचते हैं, और आपका कोई मनचला सा मित्र है वो पीछे से रात को ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे आप कॉरिडोर में घूम रहे हो और पीछे से कोई कहते हैं भूत, <laughs> तो उसने तो मजाक के हिसाब से कहा, लेकिन ये मजाक नहीं है, ठीक है। तो हो सकता है राजा का कर्ज हो, हो सकता है नहीं भी हो, लेकिन उस समय महसूस नहीं होता कि ये मजाक है, ठीक है। इवन एक्चुअली वास्तविकता में अंततः हम देखते हैं the substitute fans worked well, जो पंखे लाए गए वो ठीक से काम कर रहे थे, enough to finish the procedure, जिससे कि हम जिस प्रक्रिया में थे किंग टट के शरीर का हमें जो स्कैन लेना था उस प्रोसीजर में हम सफल रहे, उसे पूर्ण किया। After checking that no data had been lost, और हमने फिर चेक किया कि कोई डेटा, कोई सूचना, कोई जानकारी छूटी तो नहीं है या खोई तो नहीं है या डिलीट तो नहीं हो गई। The technicians turned Tut over to the workman. Technician जो है उन्होंने वापस टट को वर्कमैन को लौटा दिया, who carried him back to his tomb, जो वापस उसे उसके मकबरे में छोड़ आए। लेस देन थ्री आवर्स, तीन घंटे से भी कम समय में, after he was removed from his coffin, यानी उसे उनके कॉफिन से, यानी कि उनका जो ताबूत था उस ताबूत से हटाए हुए हमें उन्हें तीन घंटे भी नहीं होते, उससे कम समय में the pharaoh again rested in peace. Pharaoh यानी कि राजा जो है वापस आराम से शांति से अपनी जगह जाकर के लेट गए, रेस्ट करने लगे। Where the funerary priest had laid him so long ago, जिन्हें फ्यूनरेरी प्रीस्ट कौन होते हैं, दफन करने वाले जो प्रीस्ट होते हैं, जो पुजारी होते हैं, उन्होंने जहां लेटाया था फेरो को, हम भी वापस उन्हें वहीं पर छोड़कर आ गए। और उन्हें लेटाया था कब, बहुत साल पहले, तैंतीस सौ से भी ज़्यादा हो गए अब तो, क्योंकि ये तो नए ज़माने की बात आ गई। तो जो उस समय के पुजारी थे उन्होंने जहां रेस्ट करने के लिए इनको लेटाया था, हम लेकर आए तीन घंटे से भी कम टाइम में, हमने अपना काम किया और इन्हें इज्जत से वापस वहीं लेटा दिया जहां ये पहले लेटे हुए थे। तो किंग फेरो नमस्ते, कोई दिक्कत नहीं, all good, you are good, we are good. Back in the trailer a technician pulled up astonishing images of Tut. और वापस जब आकर के हमने ट्रेलर में देखा तो टेक्नीशियन जो है उसने खींच करके या प्रिंट आउट करके बाहर निकाली, आश्चर्यजनक चित्र जो है वो टट के दिखाई दिए on a computer screen, computer की एक स्क्रीन पर। A grey head took shape from a scattering of pixels, यानी कि एक ग्रे कलर का सर जो है वो आकार लेने लगा, छोटे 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 जो पिक्सल्स थे है ना, उनको मिला करके। And the technician spun and tilted in every direction, जिसे टेक्नीशियन ने घुमाना शुरू किया, कंप्यूटर स्क्रीन पे ही गोल गोल घुमा के देखने लगा कि कैसा दिख रहा है, और टिल्ट किया, टेढ़ा मेढ़ा करके भी देखा हर एंगल से, हर डायरेक्शन से। Neck वर्टेब्रे यानी कि रीढ़ को, रीढ़ की हड्डी को गर्दन से जोड़ने वाली ये वाली जो हड्डी होती है ना, ये इसे कहा जा रहा है। Appeared as clearly as in an anatomic class, वो उतनी स्पष्ट तौर पर दिखाई दे रही थी जितने स्पष्ट तौर पर किसी भी एनाटॉमी की, यानी कि जो शरीर विज्ञान की कक्षा होती है, जैसे विद्यार्थी खड़े होते हैं ना बहुत सारे, तो सर दिखा रहे होते हैं, कोई एक स्केलेटन होता है, एक कंकाल होता है, उस पर दिखाते हैं ना ये देखो ये रीढ़ की हड्डी है, बस उतनी ही साफ उस कंप्यूटर की स्क्रीन पर भी वो उनकी हड्डी दिखाई दे रही थी। Other images revealed a hand, दूसरी जो इमेजेस है उसके उनका हाथ दिखा। Several views of the rib cage, और बहुत सारे व्यूज दिखे उनके रिब, यानी कि ये जो पसलियां है, पसलियों का एक पिंजरा सा बन जाता है ना, उसकी पसलियों के ढांचे की। And a transection of the skull, और धीरे धीरे स्कल यानी कि सर जो बनना है वो भी बनना शुरू हो गया। But for now the pressure was off, लेकिन अभी हमारे ऊपर कोई प्रेशर नहीं था, हम लोग आउट ऑफ प्रेशर थे। Sitting back in his chair, तो अब जो टेक्नीशियन है वो थोड़ा सा आराम से अपनी कुर्सी में बैठ गया, बैक इन द चेयर मतलब यूं आराम करके बैठ गया। ज़ही हवास स्माइल्ड, और ज़ही हवास जो है मुस्कुराते हुए कहते हैं, visibly revealed that nothing had gone seriously wrong, और जब उन्होंने सामने अच्छी तरीके से देख लिया कि कुछ भी गंभीर रूप से गलत नहीं हो रहा था। I didn't sleep last night, मैं पिछली रात नहीं सोया था, नॉट फॉर अ सेकंड, एक सेकंड भी नहीं। ही सेड, उन्होंने कहा, आई वॉज सो वरिड, मैं बहुत चिंतित था, but now I think I will go and sleep, लेकिन अब मैं सोचता हूँ या अब मैं समझता हूँ कि मैं जा सकता हूँ और सो सकता हूँ। यानी उनके जीवन का सबसे महत्वपूर्ण कार्य वह कर रहे थे। एक ऐसा राजा जिसकी कम उम्र में मृत्यु हो गई और एक पोर्टेबल सिटी स्कैन मशीन लगाकर आप वहाँ गए हो और वहाँ जाकर के उस ट्रक के अंदर या ट्रेलर के अंदर आप एक राजा जो है, एक किंग जो है, फेरो जो है, उनके शव का आप परीक्षण कर रहे हैं, तो बहुत बड़ी बात है। और जब उन्होंने देखा कि अंत में सभी काम ठीक से हो गया, कुछ ज़्यादा समस्या हुई नहीं इस काम को करने में, तब वो कहते हैं कि पिछली रात सो नहीं पाया, मुझे लगता है कि अब सब ठीक है, मैं जा सकता हूँ और सो सकता हूँ। ठीक है। By the time we left the trailer, जिस समय हम ट्रेलर से बाहर निकले, डिसेंडिंग मेटल स्टेयर्स, और उस ट्रेलर की जो बनी हुई लोहे की जो सीढ़ियाँ थी उससे उतर रहे थे, टू द सैंडी ग्राउंड, उस रेतीली ज़मीन पे, द विंड हैड स्टॉप, तो जो तेज़ हवा बह रही थी वो रुक चुकी थी। The winter air lay cold, और ठंड की जो हवा थी वो कोल्ड थी, यानी कि बहुत ही ज़्यादा ठंडी थी, स्टिल बहुत ही स्थिर थी, लाइक डेथ इटसेल्फ, जैसे कि ठंडा और स्थिरता किसमें महसूस होता है, मृत्यु में, जैसे ये मृत्यु हुई हो। In this valley of the departed, departed मतलब जो लोग इस दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं, उन लोगों की इस वैली में, घाटी में, just above the entrance of Tut's tomb, बिल्कुल जहां पर टट की जो टॉम्ब या मकबरा है वहां का जो एंट्रेंस है, प्रवेश द्वार है, उससे जस्ट ऊपर स्टूड ओरियन। ओरियन क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर या एक इंपॉर्टेंट देवता है, एक स्टार है ओरियन स्टार, जो कि इजिप्ट की जो हिस्ट्री है उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस रखता है। तो ओरियन नाम का एक तारा जो है, एक नक्षत्र खड़ा था। The Constellation that the ancient Egypt knew as the soul of the Osiris, जिसे ओरिसिस की आत्मा माना जाता है, जो कि एक कॉन्स्टलेशन कहा जाता है। ओरिसिस कौन है? जीवन के उपरांत जो जीवन के उपरांत का जो जीवन होता है उसके रक्षक, the god of after life, यानी कि एक बार जब मनुष्य इस जीवन से चला जाता है तो उसके बाद उसकी रक्षा करने वाले जो है उनका नाम है ओरिसिस। ठीक है, watching over the boy king, और वे कहते हैं ना कि ये जैसे मानो कि ये किंग टट का जो टॉम्ब है उसका एंट्रेंस है, प्रवेश द्वार है, और इस प्रवेश द्वार के जस्ट ऊपर यहाँ पे एक तारा चमचमा रहा है। तो क्या माना जा रहा है कि ये तारा जो है ये बहुत अच्छे से रक्षा कर रहा है, ध्यान रख रहा है, देख रहा है ऊपर से उस बॉय किंग को, छोटा सा जो बॉय किंग। ये पूरा का पूरा चैप्टर जो है वो लिया गया है नेशनल ज्योग्राफिक वॉल्यूम 207 नंबर 6 से। ठीक है गाइस, तो उम्मीद करता हूँ आज का लेक्चर आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा, और कोशिश की है जितनी साधारण से साधारण, सरल से सरल भाषा में इसे समझाया जा सके उतना समझाया। फिर भी कोई अगर डाउट लगता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछिएगा। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself. Bye bye. I will see you soon. Bye.